रूस के राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन ने कहा है कि रूसी कच्चे तेल के भाव पर G-7 देशों की तरफ से लगाई गई कैपिंग के जवाब में वे ज़रूरत पड़ने पर कच्चे तेल के उत्पादन में कटौती कर सकते हैं। पुतिन पहले ही कह चुके हैं कि रूस की तरफ से उन देशों को कच्चे तेल की सप्लाई नहीं की जाएगी जो G-7 देशों के साथ रूसी तेल की कैपिंग की योजना में शामिल हुए हैं। G-7 देशों ने रूसी कच्चे तेल के भाव पर 60 डॉलर प्रति बैरल की कैपिंग लगाई हुई है और कैपिंग 5 दिसंबर से लागू हो चुकी है। इस बीच खबर यह भी है कि रूस की तरफ से एशियाई देशों को 60 डॉलर प्रति बैरल के ऊपर कच्चा तेल बेचा जा रहा है। सर, कैपिंग के खिलाफ सबसे पहला सवाल कि कैपिंग के खिलाफ रूस की तैयारी क्या है?
कैपिंग के खिलाफ रूस की तैयारी जो रूस की संभावना थी वही हुआ। आ, हम लोग moneycentral में इस पर चर्चा भी करते रहे। रूस ने स्पष्ट रूप से कह दिया कि इस कैपिंग के आने के बाद अपने उत्पादन में कटौती करेगा। ये धमकी या ये झटका तेल बाजार के लिए था, क्योंकि तेल बाजार में जो भी थोड़ा बहुत तेल रूस का आ रहा है वो बाजार में मांग और आपूर्ति को संतुलित रखने के लिए है। हालांकि उनकी इस धमकी का असर हमें तेल बाजार की कीमतों पर नहीं दिखा, क्योंकि तेल बाजार पर मंदी का गहरा दबाव दिख रहा है और कीमतें अभी भी अस्सी डॉलर से नीचे बनी हुई हैं। लेकिन पुतिन ने एक, एक तरह से जो बाकी सप्लायर हैं जो ओपन मार्केट से तेल खरीदना चाहते थे उन्हें संकेत भेज दिए कि 60 डॉलर पर बैरल की कैप का कोई मतलब नहीं है, ये बेसिर पर की कैप है और इस कैप में के बाद वो अपने उत्पादन में कटौती करेंगे। बाजार इस पर क्या प्रतिक्रिया करेगा दो तीन दिन में स्पष्ट होगा। दूसरी चीज ये कि इसके साथ दुनिया के कुछ देश इस प्रतिबंध का, का से सहमत नहीं है, इसका विरोध कर रहे हैं, जिसमें भारत और चीन भी शामिल है। ऐसे देशों के लिए रूस ने पिछले दिनों में अपने यहाँ कुछ तैयारियां की थी। हम लोग moneycentral में, में एक बार इस पर चर्चा कर चुके हैं। रूस ने अपना एक नया फ्लीट तैयार किया है। उस फ्लीट को रूसी कंपनियों से बीमा दिया जाएगा और वो फ्लीट 60 डॉलर या 60 डॉलर से नीचे का जो भी तेल होगा, जिस पर भी दो देशों के बीच में समझौता होगा, वो तेल लेकर बाकी देशों को आपूर्ति करेगा। भारत ने रूस के तेल पर जो अधिकतम बिक्री दर की सीमा लगाई गई उसका समर्थन नहीं किया है। रूस ने शिपिंग की साइड से, टैंकर कैरी करने की साइड से भारत को को मदद का आश्वासन भी दिया। इसके अलावा अब बड़ी निगाहें बाजार में डार्क फ्लीट पर हैं, उस उन जहाज़ों पर हैं जो जहाज आमतौर पर रजिस्ट्रेशन से बाहर हैं, पुराने हो चुके हैं, जिन्हें कोई बीमा बीमा नहीं दिया जाता। और जब भी पिछले सालों में, पिछले दशकों में तेल उत्पादक देशों पर प्रतिबंध लगाए गए हैं, शुभम, चाहे वेनेजुएला हो या ईरान हो, तब ये डार्क फ्लीट्स काफ़ी काम आए हैं। इन डार्क फ्लीट्स ने, हालांकि गैर कानूनी है, इसमें रिस्क है, अगर ये, ये जहाज डूब जाता है, एक्सीडेंट हो जाता है तो इसमें पैसा नहीं मिलता है, लेकिन उसके बाद भी डार्क फ्लीट्स के जरिए दुनिया में ठीक ठाक कच्चे तेल का ट्रेड होता है। तो अब बाजार में पुतिन ऐसा करते दिख रहे हैं कि बाजार पुतिन में पुतिन एक पैरेलल मार्केट क्रिएट करने की कोशिश करेंगे, जिस पैरेलल मार्केट में रूस का तेल फ्लो करेगा और प्रतिबंध और इसके जरिए वो प्रतिबंध को को रोकने की और प्रतिबंध का असर सीमित करने की कोशिश करेंगे, क्योंकि दुनिया के दो सबसे बड़े ग्राहक भारत और चीन फिलहाल रूस के तेल पर किसी तरीके की अधिकतम सीमा लगाए जाने से सहमत नहीं है और ये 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 पुतिन का बड़ा बाजार है।
ओके सर, भारत का रुख अभी बहुत क्लियर नहीं है, हालांकि ना शामिल दिख रहा है ना बहुत विरोध करता दिख रहा है। चीन लेकिन दूसरा बड़ा प्लेयर है भारत के अलावा एशिया में, चीन का क्या रुख है इस कैपिंग को लेकर?
चीन, भारत ने स्पष्ट रूप से तो नहीं कहा, लेकिन फिलहाल जो संकेत मिल रहे हैं उस हिसाब से ऐसा लग रहा है कि भारत इससे सहमत नहीं दिखाई देगा देगा। चीन ने एक महत्वपूर्ण काम किया। एक खबर आज काफ़ी काफ़ी चर्चा में रही तेल बाजार के बीच में कि चीन ने प्रतिबंध की सीमा को भी तोड़ दिया है। जो रशिया का ईस्ट साइबेरियन ग्रेड क्रूड है, जिसको ईस्ट ESPO क्रूड कहते हैं, उसके लिए चीन की कंपनी ने आ, ने एक सिर्फ 67 डॉलर पर बैरल का एक का सौदा किया है। ये बात आज तेल बाजार में चर्चा के तौर पर थी और कई जगह से इस खबर रिपोर्ट ही 67.11 डॉलर पर बैरल का आ, आ, की डील की गई है रशिया के क्रूड के लिए। अब ये क्रूड की डील जो प्रतिबंध है 60 डॉलर का, उसे सीधे डिफाई करती है। अब यहाँ से ये जद्दोजहद और दिलचस्प बहस शुरू होती है कि ये ESPO ग्रेड का क्रूड लेकर कौन जाएगा, कौन सी कंपनियां इसे लेकर जाएंगी, शिपिंग कंपनियों को को इसका आ, इसका बीमा नहीं मिलेगा, तो क्या चीन के अपने जहाज इसको लेने जाएंगे या रूस का कोई टैंकर इसको लेकर जाएगा? क्योंकि ये पहला प्रयोग होगा जहां प्रतिबंध का उल्लंघन होगा और प्रतिबंध के पैरेलल ये तेल बाजार में बिकना शुरू होगा।
सर, तीसरा सवाल तेल की कीमतों पर। रशिया कह रहा है हम कटौती करेंगे उत्पादन में, ओपेक ने टारगेट मिस कर दिया, लेकिन इस सबके बाद भी तेल के बाजार में कोई बड़ा मूवमेंट नहीं दिख रहा है। लगातार पिछहत्तर डॉलर पर ट्रेड कर रहा है ब्रेंट क्रूड इस समय, क्या वजह है इसकी?
तेल के बाजार में मंदी का गहरा दबाव दिख रहा दिख रहा है और इसमें सबसे ज़्यादा असर दिख रहा है चीन की तरफ से आने वाली मांग में कटौती का। तेल का बाजार अब दो अलग अलग कीमतों पर मूव करेगा। एक तो दिलचस्प चीज हमें देखने वाली होगी कि आप एक ब्रेंट क्रूड की रेट देखेंगे और एक रशियन क्रूड का का ग्लोबल ट्रेड भी देखेंगे, ऐसा दिखाई देगा हमें। लेकिन तेल के बाजार में मंदी का दबाव ज़्यादा है। शॉर्ट काफ़ी बड़े हैं, बियर्स का बियर्स ने तेल पर काफ़ी, मतलब मंदड़ियों ने तेल पर काफ़ी दबाव बना रखा है। लेकिन यहाँ से एक संभावना दिखाई देती है कि ओपेक देश आने वाले समय में उत्पादन में और बड़ी कटौती कर सकते हैं कच्चे तेल की कीमतों को 80 डॉलर के ऊपर रखने के लिए।
कर सकते हैं।